Hi everyone, good evening to all. Naveen Dahiya YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। आज हम डिस्कस करेंगे assessment for learning second paper. First paper हम कर चुके हैं। अगर आपने नॉलेज एंड करिकुलम का फर्स्ट पेपर नहीं देखा है गुरु जम्भेश्वर यूनिवर्सिटी, तो आप आई बटन में देख सकते हो फर्स्ट पेपर। ये सेकंड पेपर है गुरु जम्भेश्वर यूनिवर्सिटी का असेसमेंट फॉर लर्निंग का, ठीक है। सेकेंड ईयर सेवेंटी मार्क्स का आपका टोटल मार्क्स का रहेगा पेपर। अटैम्प्ट आपको फाइव क्वेश्चंस करने हैं ऑल पेपर में, और जो आपके यूनिट्स होती हैं उनमें से यानी वन क्वेश्चन आपको सिलेक्ट करना है। दो क्वेश्चन आपको मिलेंगे यूनिट वाइज, लेकिन आपको सिर्फ एक ही क्वेश्चन करना है, तो ऑप्शन में मिल जाएगा आपको एक, एक क्वेश्चन। अगर आपको नहीं आता है दूसरा क्वेश्चन तो आप कोई भी एक क्वेश्चन कर सकते हो, ठीक है। ओके, सो फर्स्ट क्वेश्चन है कंसेप्ट ऑफ मेजरमेंट, सेकंड है cumulative records, assessment at different stage, define percentile rank, ये आपसे पूछा हुआ है। मापन की अवधारणा, संचित अभिलेख, विभिन्न स्तरों पर मूल्यांकन, प्रतिष्ठांक स्थान की परिभाषा क्या है, ये आपसे पूछी हुई है। ये फर्स्ट क्वेश्चन है और फर्स्ट क्वेश्चन आपका कंपलसरी है, ठीक है। कोई भी जो फर्स्ट पेपर कोई भी पेपर आपका होता है बीएड में, तो जो फर्स्ट क्वेश्चन जो होता है वो कंपलसरी होता है, ठीक है। इसमें से चारों क्वेश्चन आपको करने कंपलसरी हैं। उसके बाद फर्स्ट यूनिट, फर्स्ट यूनिट आपका सेकंड क्वेश्चन है, मूल्यांकन क्या है, मूल्यांकन के महत्व व सिद्धांतों का वर्णन कीजिए। थर्ड क्वेश्चन है आपका, अनुदेशनात्मक उद्देश्यों के लिए ब्लूम द्वारा संशोधित वर्गीकरण 2000 का विस्तार से वर्णन कीजिए। Bloom taxonomy, revised Bloom taxonomy है, जो आपने फर्स्ट ईयर में पढ़ी थी वो ब्लूम टैक्सोनॉमी है, लेकिन 2000 में इसको रिवाइज्ड किया गया था ब्लूम और उनके सहयोगी साथियों के द्वारा। तो ये 2000 में हुई थी। जब आप इसको पढ़ोगे तब आपको समझ में आएगी क्या क्या इसको रिवाइज किया गया था, ठीक है। तो सेकेंड ईयर में आपकी है रिवाइज्ड ब्लूम टैक्सोनॉमी, ये भी इंपॉर्टेंट है और ये आपसे पूछी गई है फोर्टीन मार्क्स में। उसके बाद सेकंड यूनिट, सेकंड यूनिट में आपसे दो क्वेश्चन पूछे हुए हैं फोर्थ फोर्थ नंबर पे, formative evaluation and summative evaluation, रूपदेय मूल्यांकन और योगदेय मूल्यांकन क्या होता है। अगर आप फोर्थ क्वेश्चन सेलेक्ट कर रहे हो सेकंड यूनिट में तो आपको दोनों करने पड़ेंगे, ओके जी। उसके बाद है आपका फिफ्थ क्वेश्चन, उपलब्धि परीक्षण की अवधारणा लिखिए व उपलब्धि परीक्षण की संरचना के चरणों का उदाहरण सहित वर्णन कीजिए। अगर आप फोर्थ करते हो तो आपको दोनों करने पड़ेंगे, अगर आप फिफ्थ करते हो तो सिर्फ आपको फिफ्थ ही करना पड़ेगा। तो यूनिट वाइज आपको एक क्वेश्चन करना है, ठीक है। उसके बाद है थर्ड यूनिट आपकी, मूल्यांकन की क्रेडिट प्रणाली क्या है, इसकी प्रकृति व कार्यों की विस्तार से विवेचना कीजिए। क्रेडिट सिस्टम ऑफ इवैल्यूएशन ये आपको बताना है फोर्टीन मार्क्स में, ठीक है। नेचर एंड फंक्शंस आपको बताने हैं इसके। उसके बाद है आपका इसी तरीके से ऑप्शन ऑप्शनल क्वेश्चन है सेवन्थ क्वेश्चन ये भी टू पार्ट्स में है। अगर सेवन्थ क्वेश्चन करते हो तो ये दोनों करने पड़ेंगे, अदरवाइज आप सिक्स्थ क्वेश्चन कर सकते हो, ठीक है। So first sorry seventh question का फर्स्ट है मूल्यांकन के मुद्दे क्या हैं, और सेकंड है मूल्यांकन के डिज़ाइन प्रकार व आयोजन इसके क्या है, design and conduct of assessment, issues of assessment क्या है, ये आपको बताने हैं। उसके बाद आपकी फोर्थ यूनिट शैक्षिक मूल्यांकन में सांख्यिकी का अर्थ क्या है, इसकी आवश्यकता व इसके महत्व आपको बताने हैं, ठीक है। आपकी जो फोर्थ यूनिट है ये न्यूमेरिकल बेस्ड है, थ्योरेटिकल बेस्ड भी है। आपको यहाँ पर या तो दोनों ही न्यूमेरिकल क्वेश्चंस देखने को मिल सकते हैं या तो दोनों ही थ्योरेटिकल क्वेश्चन देखने को मिल सकते हैं। एक न्यूमेरिकल हो सकता है, एक थ्योरेटिकल हो सकता है, जैसे इसमें आया हुआ है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन आपका नाइन्थ क्वेश्चन है वो न्यूमेरिकल है, ठीक है। तो नाइन्थ क्वेश्चन देखते हैं इस तरीके से। ये आपका मीन एंड स्टैंडर्ड डेविएशन आपको इसमें निकालना है, ये आपको डाटा दिए हुए हैं, ठीक है, स्टेटमेंट यहाँ पर दी हुई है, ठीक है जी। तो ये स्टेटमेंट है, तो इस तरीके से आपको आपका क्वेश्चंस निकालना है, ठीक है। तो ये आपका पेपर था second assessment for learning BEd second year का, गुरु जम्भेश्वर यूनिवर्सिटी का। और जो नेक्स्ट पेपर है वो मैं जल्द अपलोड करूँगी अपनी अपने ही चैनल पर। तो आप अपने फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर करिए वीडियो को, ताकि उनको भी पता चले कि जो 2020 के जो क्वेश्चन पेपर हैं वो आपको और आपके फ्रेंड्स को मिल सके। क्योंकि चैनल पर मुझे नहीं लगता कि हैं, मुझे आज मेल मिला था तो उस मेल में मुझे पता चला, तो मेरे पास थे तो मैंने अपलोड कर दिए। तो आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, क्वेश्चन पेपर आपको बीएड सेकेंड ईयर के इसी चैनल पर मिल जाएंगे। कोई भी यूनिवर्सिटी हो, C R S U, M D U, Guru Jambheshwar university, C D L U, C B L U, I G U, कोई भी यूनिवर्सिटी हो, कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी हो, सभी के बीएड के क्वेश्चन पेपर आपको इसी चैनल पर मिल जाएंगे, ठीक है। तो चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करें। Thank you.